हो। मैं आज आप लोगों को रेफरेंस कैसे लिखते हैं, WORD के अंदर जो रेफरेंस देते हैं, Citation, इन टेक्स्ट Citation और रेफरेंस वो किस लिए करते हैं और कैसे करते हैं, आपको मैं इस वीडियो में वो सिखाने जा रहा हूँ। सो रेफरेंस क्या है? फर्स्ट ऑफ ऑल रेफरेंस जब आप किसी भी साइट से, बुक से, आर्टिकल से, जर्नल से कुछ भी चीज़ को लेते हैं, अपने रिसर्च पेपर में शामिल करते हैं, दूसरा, दूसरी लोगों जिसने वो आर्टिकल बनाया है उस आर्टिकल से आप कुछ पार्ट को लेके अपने आर्टिकल में रखते हो अथवा अपने पेपर में यूज़ करते हो, तो आपको उसका लिए Citation देना पड़ता है। उसका मतलब ये है कि आप उसको, उसका वर्क का क्रेडिबिलिटी दे रहे हैं, ठीक है। तो how do you write a reference? So जैसे आप देख सकते हैं इस साइट इन्वेस्टोपेडिया साइट से मैंने व्हाट इज मीन, तो टोटली आप कॉपी करेंगी तो ये इन्वर्टेड कमा में आपको यहाँ पर इन्वर्टेड कमा इंसर्ट करना पड़ेगा। अगर आपने टोटली नहीं किया, आप, आप थेम ही ले रहे तो उसमें आपको नहीं लेना चाहेगा इन्वर्टेड कमा। सो, सो अब हम रेफरेंस जब लेते हैं तो क्या, क्या करते हैं, हमने अब ये पैराग्राफ तो ले लिए, तब यहाँ अ-, अपर ऑप्शन में जाएँगे, ऊपर देखेंगे माइक्रोसॉफ्ट WORD के यहाँ पर, यहाँ पर होगा रेफरेंस। ओके, अब आप रेफरेंस में जाएँगे, यहाँ पर होगा Citation एंड बिब्लियोग्राफी। सो आपको फर्स्ट तो Citation इंसर्ट करना पड़ेगा। ओके, तो इंसर्ट Citation करेंगे। ओके, इंसर्ट Citation हम करेंगे तो आपको फर्स्ट चूज करना पड़ेगा, यहाँ ऑप्शन होगा आपने बुक से लिया है, आर्टिकल से लिया है, आर्टिकल इन पीरियडिकल से लिया है, conference, conference proceedings, website, art case, every option से। सो आपने लिया है कहाँ से? इन्वेस्टोपेडिया वेबसाइट से। ओके, वेबसाइट, सो आर्टिकल वेबसाइट से लिया है, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं ये किसने लिखा है आर्टिकल, ऑथर का नाम हमें लिखना चाहिए। ओके, वन ऑथर का नाम लिखेंगे हम किंटन, लास्ट नेम फर्स्ट लिखेंगे किंटन वेल। ओके, प्लस करेंगे। अगर दूसरी भी राइटर है तो यहाँ पर हम प्लस प्लस करते एंड फाइनली ओके करेंगे। Second, name of the web page, what is the name of web page बोलेंगे तो वेब पेज का नाम क्या है, mean. Mean will be our web page, ठीक है। तब वेबसाइट देखें, नेम ऑफ वेबसाइट क्या है, इन्वेस्टोपेडिया, इन्वेस्टोपेडिया, ठीक है। तब अब यूआरएल चाहे कहाँ से लिया आपने, ये वेबसाइट से, ठीक है। तब इसको हम राइट क्लिक करेंगे, कॉपी करेंगे, यहाँ पर पेस्ट करेंगे, ठीक है। अब ईयर देखेंगे, यहाँ पर, यहाँ आप लोग ईयर देख सकते हैं 2019।
2019 मंथ जून का है 25, ठीक है। अगर क, क, हर एक आर्टिकल में आपको वो नहीं होगा, डेट नहीं होगा, जो आर्टिकल में डेट होगा वो मोर ऑथेंटिक होगा, राइटर होगा वो मोर ऑथेंटिक होगा। आ, आपका ये कैसा वो पेज यूज़ कर रहे हैं उसका क्रेडिबिलिटी भी जाएगा उसके लिए। सो अब हम इसको ओके करते हैं, ओके करते हैं, तब यहाँ पर आ गया ये साइट केंटन। ओके, अब जैसे केंटन आ गया, पर ये केंटन जुन आर्टिकल का रेफरेंस आए वो आपको जब भी फुल स्टॉप में वो पैराग्राफ के अंदर रखना पड़ेगा। ओके, तो आप इसे ऐसे करके आ, कट यहाँ पर पेस्ट भी कर सकते हैं, और पहले ही आपने कर्सर उधर रखा हो तो Citation डायरेक्टली वहाँ पर आएगा। अगर नहीं, वो नहीं कर सकते तो यहाँ पर आप लोग Citation में जाके ये चेक कर सकते हैं। और अगर आपने यहाँ पर कर्सर रखा और फिर से डबल क्लिक किया तो ऑटोमेटिकली वो यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, इसे कहते हैं हम इन टेक्स्ट Citation. ओके, और आपको अब ये इन टेक्स्ट ज़रूरी होता है, जहाँ पर भी इन टेक्स्ट में रख कर ही आप रेफरेंस में लिख सकते हैं। ओके ना what is reference? So total paper ready हो गया तो हम बिब्लियोग्राफी में जाएंगे। ठीक है, मैक में आपको मिलेगा work cited and in Windows computer आपको यहाँ पर रेफरेंस मिलेगा। सो आप क्या वो करेंगे, ठीक है, तो आप यहाँ पर वर्क साइटेड में क्लिक करेंगे। अगर आपको यहाँ पर रेफरेंस चाहिए तो हम ऐसे ऐसे करके डिलीट करेंगे, R E F E R E N C S reference करेंगे। ठीक है, तो ऐसे proper method of inserting reference is this. So we do not copy directly our site to the reference and claim it's. So सब Citation का भी प्रोसेस होता है। जैसे यहाँ पर मैंने Citation लिखा है ना, यहाँ पर एपीए स्टाइलिंग आता है, वो स्टाइलिंग आपका कौन मेथड यूज़ होता है ऑस्ट्रेलिया में, वही मेथड को आप यूज़ करना चाहिए। जैसे एपीए में ये हैंगिंग इंडेंटेशन आता है, वो केंटन देख रहे हैं आप, इसे हैंगिंग इंडेंटेशन बोलते हैं। Okay, this is how you do the reference.